कल हमने अपने लड्डू गोपाल की छठी मनाई थी, तो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि हमने भोग के लिए क्या बनाया और कैसे कैसे हम सेलिब्रेट करते हैं। 26 अगस्त को हमने जन्माष्टमी मनाई थी, तो उससे 6 दिन बाद छठी मनाई जाती है। तो कल हमने अपने बाल गोपाल की छठी मनाई थी, तो चलिए देखते हैं हमने क्या क्या किया। Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी? I hope you all are good, कि आप सब खुश होंगे और मज़े में होंगे। छठी हमेशा ना दोपहर के टाइम पर मनाई जाती है, या फिर बच्चे की होती है ना तब भी दोपहर को ही मनाई जाती है। आपके वहाँ मनाते हैं या नहीं मनाते, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर से बताना। और आप जन्माष्टमी के बाद बाल गोपाल की छठी कैसे मनाते हो वो भी ज़रूर से शेयर करना। तो अभी बस मैंने सारा काम कर लिया, साफ़ सफाई भी कर लिया, नहा धो करके अब मैं किचन में आई हूँ ना, और जो भोग का प्रसाद है वो हम बनाएंगे। छठी वाले दिन ना हमेशा कढ़ी चावल का भोग लगाया जाता है लड्डू गोपाल को, तो उसी की तैयारी मैं कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर ना छाछ ले ली है, 4 पैकेट लिए हैं। दही से भी हम बना सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर छाछ ले ली और इसको ना इसमें जार में हम खोल लेंगे और इसमें बेसन मिलाएंगे। तो बढ़िया सी सिंपल सी कढ़ी हम बनाएंगे बिना मसालों की, बहुत ही कम स्पाइसेस हम इसमें यूज़ करेंगे तो, और इतनी टेस्टी ये बनती है ना। तो यहाँ पर 4 पैकेट मैंने लस्सी के लिए थे और उसमें ना अपने अंदाजे से ही मैंने डाला है। हमेशा मैं आई बॉलिंग करती हूँ, अगर आप कुकिंग करते रहते हो ना तो अंदाज़ा आपको रहता ही है। तो मैंने जो आप ये स्पैचुला देख रहे हो ना, ये 2.5 चम्मच मैंने भर के डाला और पानी भी डाल दिया एक गिलास, और इसको अच्छे से आपको घोल लेना है। तो आपका यहाँ पर एक बढ़िया सा मिक्स तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसको रख लिया, छान भी सकते हैं बेसन को, बट मैंने डायरेक्टली ही इसमें ऐड कर दिया। थोड़े बहुत लम्स बनते हैं बट वो आसानी से टूट जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैस पर पतीला रख दिया, उसमें ऑयल ऐड करा है, जीरा ऐड करा है, राई ऐड करी है, तो और थोड़े से मैंने यहाँ पर मेथी दाना भी ऐड करे थे और खूब सारा करी पत्ता इसमें ऐड करा है, और थोड़े से यहाँ पर मैंने ये कसूरी मेथी ऐड करी है। बहुत अच्छा फ्लेवर इससे आता है। कड़ी पत्ता और कसूरी मेथी का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा जाता है कढ़ी के अंदर। अब मैंने इसमें थोड़े से मसाले ऐड करे हैं, नमक, हल्दी और लाल मिर्च, बस यही 3 स्पाइसेस मैंने इसमें ऐड करे हैं और कुछ भी मैंने इसमें ऐड नहीं किया था। बाकी थोड़े बहुत जो मसाले थे ना, जीरा वगैरह, वो ऐड करा था। और जो अब हमने वो लस्सी का घोल बना के रखा था ना, लस्सी और बेसन का, वो डाल दिया है। और यहाँ पर अभी इसको रखा है एक बॉयल आने के लिए। इतना हम यहाँ पर वो बनाएंगे पकोड़े, कढ़ी पकोड़ा बना रहे हैं तो पकोड़े ऑब्वियस है बनेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल में बेसन ले लिया है, इसमें नमक डाला है, थोड़ी सी हल्दी डाली है और थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है, थोड़ी सी अजवाइन भी मैंने इसमें ऐड करी थी, थोड़ा सा धनिया पाउडर भी ऐड करा था और कुछ नहीं डाला था, कसूरी मेथी डाली थी। आप चाहो तो पालक के पकोड़े भी डाल सकते हो इसके अंदर। वैसे आप इसे नॉर्मल डेली रूटीन में भी बना सकते हो, बहुत ही बढ़िया बनती है ये। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दी थी, बाकी पानी डाल के इसका एक थोड़ा सा थिक सा हमें बैटर बना के रख लेना है।
तो बस अच्छे से मैंने इसका घोल बना लिया। आपने देखा होगा दूसरी साइड पर ना भी कढ़ाई चढ़ी हुई थी, तो उसमें मम्मी बना रही थी आलू गोभी। आप देख सकते हो उसमें टमाटर वगैरह भून रहे हैं। तो बहुत ही बेसिक सी आलू गोभी बनाई थी, बट उसका स्वाद भी बहुत ही बढ़िया आया था। नॉर्मल घी में अजवाइन का छोका दिया था और उसमें टमाटर और हरी मिर्च डाल के अभी भुनना रखा हुआ है। फिर उसमें नमक, हल्दी, मिर्ची बस यही डाला था, क्योंकि खाना बिना लहसुन प्याज का ही बनता है। हम कभी भी कान्हा जी को लहसुन प्याज का भोग नहीं लगाते हैं, तो बिना लहसुन प्याज का ही भोग का खाना बनता है उनके लिए। और बहुत ही कम स्पाइसेस भी हम यूज़ करते हैं। तो बीच वाली गैस पर ना मैंने चाय भी रख दिया बनने के लिए। काम वगैरह करके ना हमने नहा कर कुछ भी नहीं खाया पिया था, और इस टाइम ना कुछ 1 बज रहे थे, तो सोचा पहले थोड़ी बहुत चाय पी लेते हैं। और लस्सी जो कढ़ी हमारी बन रही थी ना, इसमें मैंने थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दिया, 2 ग्लास सेम उसी उसमें डाल दिया है जिसमें हमने बेसन घोला था ना, उसी में डाल करके 2 ग्लास पानी मैंने डाल दिया। सिम फ्लेम पर करके छोड़ दिया। आराम से 30-40 मिनट तक वो पकती रहेगी। थोड़ी बहुत साथ साथ हम डेकोरेशन भी कर रहे हैं। तो चाय भी बन गई थी, तो पहले चाय पी लेते हैं, बाद में आगे का जो काम है वो कर लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो आप कढ़ी भी बन चुकी है। इसमें जो भी झाग होती है ना ऊपर वो ख़त्म हो जाती है। आराम से 30-40 मिनट लगते हैं कढ़ी को बनने में ना, काफ़ी ज़्यादा इसको कड़ाना पड़ता है सिम फ्लेम पर। और साइड में आलू गोभी भी पक रही है। तो यहाँ पर ना मैं जो वो बनाऊंगी ना पकोड़े कढ़ी के लिए, उसके लिए थोड़ा सा ऑयल रख दिया फ्राई करने के लिए। और जो बैटर हमने बना करके रखा था ना, उसके अंदर थोड़ा सा 1 पिंच मैंने सोडा ऐड करा, और जो तेल गर्म हो रहा है ना उसी में से 2 चम्मच ऐड करके इसको मिक्स करेंगे ना। ऐसे करने से आपके बहुत ही क्रिस्पी और फ्लफ़ी से आपके पकोड़े बनते हैं। ये ट्रिक आप किसी भी पकोड़े में यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर छोटे छोटे हाथों से मैं ना पकौड़ियाँ बना रही हूँ, बहुत ही छोटे साइज़ की, क्योंकि कढ़ी में डालने के बाद ये काफ़ी ज़्यादा फूल जाती है। और मीडियम फ्लेम पर इनको मैं अच्छे से सेक लूँगी। तो मैंने ज़्यादा तो बैटर घोला नहीं था पकौड़ियों के लिए, 2 ही बैच मेरे बने थे, तो दोनों बैच मैंने यहाँ पर छान लिए हैं। उसके बाद इसको गरम गरम ही हम कढ़ी में ऐड कर देंगे, क्योंकि कढ़ी भी अभी गरम ही है, अब जस्ट अभी उतारी थी मैंने, तो उसमें ऐड कर देंगे। और साथ में यहाँ पर आप देख सकते हो आलू गोभी भी पक रही है। मैं आपको एक बार लुक दिखा देती हूँ। ये रेसिपी पूरी मम्मी ने बनाई है, बट बाकी मैंने आपको बता दिया बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई है, ज़्यादा कुछ स्पाइसेस इसमें यूज़ भी नहीं किए हैं। तो आराम से ये अभी पकती रहेगी। तो यहाँ पर जितने भी पकौड़ियाँ थी ना कढ़ी के लिए, वो छोटी छोटी साइज़ की मैंने बनाई थी, आप देख सकते हो। बस मैंने कढ़ी में ऐड कर दिया और 2-3 मैंने यहाँ पर बचा ली थी, मैं बाद में भोग के लिए उसमें लगाऊंगी। और साथ में ना पापड़ भी रखे जाते हैं, तो मेरे पास व्रत में जो हम खाते हैं ना नवरात्रों में, तो वही वाले पापड़ रखे हुए थे, तो थोड़े बहुत वो भी मैंने यहाँ पर फ्राई कर लिए हैं।
हमेशा हर साल छठी के दिन हम कढ़ी चावल ज़रूर से बनाते हैं, उन्हीं का भोग लगाते हैं और साथ में कोई भी सब्जी होती है तो यहाँ पर वो सब हमने बना दिया ना। मैं ना पहले ना बेसन के लड्डू भी खुद ही बनाती थी घर पर, पर पिछले साल भी मैं मार्केट से लेकर आई थी और इस साल भी मैं मार्केट से लेकर आ गई हूँ। कई बार हो जाता है टाइम नहीं लग पाता, तो इस बार इतना टाइम नहीं था, अदरवाइज़ मैं घर पर ही प्लान कर रही थी बनाने का, बट अभी काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया था, तो 2 भी बज गए थे। तो मैं सोच रही थी कि मार्केट से ही ले आते हैं, तो फिर मैं मार्केट से ही ले आई थी बूंदी वाले लड्डू। बाकी मैं बेसन के लड्डू भी पहले बनाती थी, तो पिछले साल से मैं मार्केट से ही ला रही हूँ। तो अभी मैं यहाँ पर थोड़ी बहुत जो डेकोरेशन हमने करी है आपको दिख ही रही है वीडियो में। अभी मैंने ना झूला भी थोड़ा बहुत सजा दिया और झूले के आगे जो वो लगाते हैं ना पकड़ने के लिए, झूला झुलाने के लिए, तो वो मैंने माला बना दी है। फूल रखे थे मेरे पास तो वो मैंने खुद ही बना दिया। और लड्डू गोपाल की भी एक छोटी सी माला मैंने बनाई थी, वो मैं आगे आपको दिखाऊंगी। तो अभी ना हम दूध में स्नान कराते हैं छठी वाले दिन, तो वही दूध मैं यहाँ पर एक बाउल में ला रही हूँ। और जो भी तैयारी मेरे को करनी थी, जो भी सामान मुझे चाहिए था, वो मैंने यहाँ अपने पास रख लिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले ना हम कान्हा जी को दूध में डुबकी लगाते हैं। 3 बार ऐसा करा जाता है, वैसे तो कई कई लोग 3 बार, 5 बार, 7 बार या फिर 11 बार भी करते हैं। मैं शुरू से 3 बार ही करती हूँ। तो बस 3 बार मैं छठी वाले दिन ना कान्हा जी को दूध में डुबकी लगवाती हूँ और उसके बाद नॉर्मल हम पानी से स्नान करा देते हैं। आप कैसे करते हो, आप मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हो अगर आपके पास लड्डू गोपाल जी हैं। वैसे तो सभी के भाव अपने अपने होते हैं पूजा पाठ करने के लिए, बस मन अच्छा होना चाहिए तो सब जो भी करते हो ना आप, सब अच्छा ही होता है। तो बस मैंने यहाँ पर स्नान भी करा दिया और अब कान्हा जी को पीले या फिर लाल कपड़े पहनाए जाते हैं छठी वाले दिन। तो मैं यहाँ पर ये ड्रेस लेकर आई थी पीले कलर की, पीला और लाल थोड़ा बहुत मिक्स सा कलर है, तो ये मैंने अपने बाल गोपाल जी को पहनाई थी और अच्छे से इनका फिर श्रृंगार किया जाता है। तो यहाँ पर ना साइड में आपने देखा होगा ना जोत जल रही थी, तो उसके ऊपर ना स्पून से मेरी जो सिस्टर है वो काजल बना रही थी, तो वो क्लिप यहाँ पर थोड़ी सी मिस हो गया, वरना हमने काजल बनाया था जोत जला के ना उसके ऊपर दिया जला के उसके ऊपर चम्मच से ना काजल बना करके लगाया था हमने। कान्हा जी को टीका भी किया था, कंगन मैंने यहाँ पर पहना दिया, माला वगैरह सब पहना दिया, पूरा अच्छे से श्रृंगार कर दिया है, बांसुरी भी रख दी है उनकी। और अब यहाँ पर अच्छे से हमने मुकुट भी पहना दिया। तो यहाँ पर हमारे प्यारे से बाल गोपाल लड्डू गोपाल ना तैयार हो गए हैं और कितने प्यारे लग रहे हैं ना। तो जो अब हम आरती कर लेंगे, उसके बाद जो मैंने माला बनाई थी साइड में रखी हुई है, तो वो भी मैं यहाँ पर पहना दूँगी। और थोड़ी सी बहुत हम जैसे छोटे बच्चों की छठी होती है ना, तो उनको देते हैं ना कुछ शगुन के लिए, तो वो मैंने थोड़े बहुत पैसे जो दिए थे वो रख दिए। ऊपर मैंने थोड़ी सी माला भी पहना जो माला मैंने बनाई थी वो भी पहना दी है और कान्हा जी की नज़र भी उतार दी है। जैसे छोटे बच्चों की नज़र उतारते हैं ना, तो हर साल मैं कुछ ऐसे ही फॉलो करती हूँ, आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और गिफ्ट में हम एक ड्रेस लेकर आए थे कान्हा जी की, और ये छोटे से मैं पायल लेकर आई थी पैरों में डालने की, ये कड़े से हमने बनवाए थे खुद, तो ये मैंने अपने आप बनवाए थे, तो ये कान्हा जी के लिए हम लेकर आए हैं। बस इसके बाद फिर हम सब मिलकर कान्हा जी को ना झूला झुलाते हैं। छोटे बच्चों को झूले में बिठाया जाता है, तो कान्हा जी को भी हम यहाँ पर झूला दे रहे हैं, क्योंकि मैं जन्माष्टमी पर ना हमेशा हर साल कान्हा जी का जन्म कराती हूँ, तो वो बिल्कुल छोटे बच्चे की तरह अभी, तो अच्छे से हम सब ने उनको झूला झुलाया और फिर हमने यहाँ पर भोग लगा दिया। तो बस अब किचन में चलते हैं और भोग की तैयारी कर लेते हैं, प्लेट सजा लेते हैं। तो बस जो कढ़ी थी वो थोड़ी बहुत ठंडी हो गई थी, अभी मैं यहाँ पर गर्म कर रही हूँ सब्जियाँ, और रोटी भी बना रही है मेरी बहन। तो यहाँ पर मैं आपको अभी प्लेट लगा करके दिखाऊंगी। तो चलिए अब भोग की थाली लगा लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आलू गोभी मैंने रख दी है, कढ़ी रख दी है, तो यहाँ पर उसके बाद मैंने पापड़ जो फ्राई करे थे वो भी रख दिए और साथ में चावल रख दिए। तो चावल भी हमने बना लिए थे कुकर में ही झटपट से। तो यहाँ पर राइस भी मैंने रख दिया और साथ में यहाँ पर जो हमने पकौड़ियाँ बनाई थी ना कढ़ी के लिए, थोड़ी बहुत वो भी रख दिया, और चपाती भी गरम गरम बना दी थी ना मेरी बहन ने, तो वो भी मैंने रख दिया। तो हमारी यहाँ पर थाली बनकर रेडी है। साथ में भोग में तुलसी का पत्ता भी ज़रूर से रखा जाता है, तो वो भी मैंने रख दिया, थोड़े से पकौड़े रख दिए और हमारी थाली बन के रेडी है। चलिए कान्हा जी को भोग लगा देते हैं अब। और साथ में मैंने यहाँ पर लड्डू भी रख दिया। लड्डू का भी भोग हमेशा लगाया जाता है छठी पर, तो ये मैं मार्केट से ही लेकर आई थी बूंदी वाले लड्डू। और कुछ ऐसी हमारी छठी सेलिब्रेट करी हमने, भोग लगा दिया मैंने कान्हा जी को। बाद में हम सब ने ये प्रसाद खाया था और ये इतना टेस्टी बना था ना, सिंपल होके भी बहुत ही टेस्टी था। आपने किस तरीके से सेलिब्रेट करी, आप करते हो तो मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर से शेयर करना। नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी मैं आपसे एक अच्छी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching.